Welcome to Ramzan series episode two. आज बनाएंगे indo-chinese fusion डिश, यानी कि आज हम बना रहे हैं chinese bhel। नूडल्स को उबालने से लेकर उसे फ्राई करने तक और साथ ही में उसे टॉस करने तक सभी चीज़ें डिटेल में शेयर करने वाली हूँ। और रमज़ान में इफ्तार के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि झटपट तैयार भी हो जाता है। और सच कहूँ तो indo-chinese रेसिपीज़ में से सबसे ज़्यादा मुझे ये वाली recipe पसंद आती है। तो चलिए फिर आज की ये सेकेंड एपिसोड की शुरुआत करते हैं chinese bhel से। तो यहाँ पर एक मैंने स्टील का बर्तन ले लिया है, इसमें मैंने पाँच ग्लास पानी को डाल दिया है। पानी में हल्का सा बॉईल आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे ये नूडल्स। यहाँ पर हम पानी में बॉईल आने के साथ ही डाल देंगे आधा चम्मच नमक। मीडियम हाई फ्लेम पर हमने नूडल्स को उबाल लेना है। यहाँ पर हम एक टीस्पून ऑयल डालेंगे ताकि जो नूडल्स है वो बिल्कुल भी आपस में चिपके नहीं। बहुत ही खिले खिले नूडल्स बनते हैं, तो नूडल्स उबालते वक्त ये वाले स्टेप्स करना बहुत ज़रूरी है। तो नूडल्स को पकते हुए यहाँ पर हो चुके हैं पाँच से सात मिनट और नूडल्स अच्छी तरह पक चुके हैं। बहुत ही खिले खिले नूडल्स बने हैं। अब इसे हम हल्का सा हाथ से तोड़ कर देखेंगे तो ये टूट रहे हैं। तो नाइन्टी परसेंट हमने नूडल्स को उबाल लेना है। नूडल्स को ओवर कुक नहीं करना है। अब एक स्ट्रेनर में हम नूडल्स को इस तरह से छान लेंगे ताकि सारा जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। नूडल्स उबल जाने के बाद तुरंत पानी को हमने छान लेना है। अगर पानी में ही रखेंगे तो बहुत ज़्यादा नूडल्स वो चिपचिपे बन जाएंगे। छानने के बाद यहीं पर हमने रुकना नहीं है, इसके ऊपर से हमने ठंडा पानी डाल देना है इस तरह से। इससे नूडल्स का कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा। तो यहाँ पर नूडल्स को हमने उबाल कर रेडी कर लिया है। चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। नूडल्स फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल को ऑलरेडी गर्म कर लिया है। तो बहुत ज़्यादा गर्म तेल में हमने इसे डाल देना है। तो जैसे ही आप नूडल्स को डालें तो इस तरह से बबल्स आने चाहिए। अगर तेल ज़्यादा गर्म नहीं होगा तो आपके जो नूडल्स है वो फ्राई तो हो जाएंगे बट बहुत ही ज़्यादा ऑयल सोक कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप है कि आप जब भी नूडल्स को फ्राई करें तो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। अगर आपको लगता हो कि हाई फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे तो नूडल्स जल जाएंगे, तो बिल्कुल भी नूडल्स नहीं जलेंगे। आप बेफिक्र होकर इसे हाई फ्लेम पर फ्राई कर सकते हैं। तो नूडल्स को हमने क्रंची होने तक फ्राई करना है। यहाँ पर हमारे नूडल्स परफेक्टली फ्राई हो चुकी है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसे हम ठंडा करेंगे और एक बार ये ठंडा हो जाए तब हाथों से इस तरह से इसे हम तोड़ेंगे, क्योंकि हमें इसकी bhel बनानी है। तो हम इसे हल्का सा इस तरह से तोड़ लेंगे, ज़्यादा इसका चूरा ना करें। नूडल्स तो फ्राई होकर तैयार है। चलिए अब इसे हम साइड में रखते हैं। चलिए अब लगाएंगे फाइनल तड़का। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ दो से तीन बड़ी चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे अच्छी तरह से। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। ये आठ से दस लहसुन की कलियाँ है जिसे मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम लो कर दिया है। आधा इंच बारीक चॉप किया हुआ अदरक डालेंगे और साथ ही में स्लाइस किया हुआ हरी मिर्च। तो एक हरी मिर्च यहाँ पर मैंने कट करके डाल दिया है। अब सभी चीज़ों को दस से बीस सेकेंड के लिए सौते करेंगे।
अब डालेंगे एक स्लाइस की हुई प्याज। प्याज को भी हम हल्का सा सौते करेंगे 10 से 20 सेकेंड के लिए ही। अब जितने भी वेजीज हम डालने वाले हैं सभी हमने बस हल्का सा भून लेना है, ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि हमने वेजीज को क्रंची ही रखना है। अब बारी आती वेजिटेबल्स डालने की, तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पर श्रेडेड कैबेज एक कप, जूलियन की हुई कैरेट, जूलियन की हुई कैप्सिकम, थोड़े से स्प्रिंग अनियंस डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को हल्का सा टॉस करेंगे, सब्जियों को क्रंची ही रहने दें। रमज़ान में इफ्तार के लिए बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल और इजी recipe है, आप ज़रूर इसे ट्राई करें। 10 से 20 सेकेंड ही हमने सौते करना है और अब हम डालेंगे इसमें कुछ सॉसेस। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शेज़वान सॉस, एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे हमने डाल देना है शेज़वान सॉस। एक टीस्पून हम डालेंगे यहाँ पर सोया सॉस, एक से डेढ़ टीस्पून हम डालेंगे रेड चिली सॉस और एक टीस्पून यहाँ पे डालेंगे हम टोमेटो सॉस। इसी स्टेज पर हमने एक चम्मच विनेगर को भी डाल देना है। ये वाला क्लिप जो है वो शूट नहीं हुआ, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अब सभी चीज़ों को एक बार मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने अभी तक नमक को ऐड नहीं किया है, तो नमक हम सबसे आखिर में डालने वाले हैं। सभी सॉस और वेजीज को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और कढ़ाई को हम गैस पे से निकाल लेंगे। अब जो नूडल्स फ्राई करके रेडी किए थे उसे हम डाल देंगे और फटाफट से अब सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। क्योंकि हमने नूडल्स में भी नमक डाला था और सॉसेस में भी नमक होती है, तो हम नमक को चेक करके ही फिर इसमें ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को हमने नूडल्स के साथ अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। हल्का सा ही नमक मुझे कम लगा तो मैंने आधा छोटा चम्मच डाला, आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अब सभी चीज़ों को इवनली मिक्स करेंगे और फटाफट से अब ये हमारी chinese bhel को सर्व करेंगे। तो बहुत ही झटपट से हमने ये indo-chinese fusion को तैयार कर लिया। आप जब भी इस chinese bhel को सर्व करने वाले हो तो उसी वक्त आपने नूडल्स को और जो हमारे सॉस के मिक्सचर को है वो मिक्स करना है, वरना अगर आप जल्दी बना के रखेंगे तो ये जो नूडल्स है वो सॉफ्ट हो जाएंगे और क्रंची नहीं रहेंगे। तो बहुत ही यम्मी सी हमारी ये chinese bhel तैयार हुई है। आई होप आपने ये recipe को सेव कर लिया होगा रमज़ान की इफ्तार के लिए। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको आज का ये Ramzan Series का सेकेंड episode कैसा लगा। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और काम का लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Cook Mentor को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए मिलती हूँ आपसे Ramzan Series के अगले episode में एक नई recipe के साथ। Till then take care and bye.